सुरी लाइट चला गया था और इसके लिए मैं सिर्फ राइमा वैली में लाइट नहीं कटता है सिर्फ डुम्बूर में लाइट नहीं जाता है अंपी में लाइट नहीं जाता है पद्दुबिल में लाइट नहीं जाता है गाउं में लाइट नहीं जाता है राजबारी में लाइन ठीक है, you can all hear me, सब लोग ठीक से सुन सकते हैं मुझे, तो एक क्वेस्टिन था, फ्रम अमर जी दे बर्मा और पार्था दे बर्मा, की आर ग्रेटर तीप्रा लाइन और कॉंसिटूशन सलुशन ते सेम थिंग, सबसे पहले, कॉंसिटूशन सलुशन के अंदर सब आता है, कॉंसिटूशन सलुशन के अंदर जो भी चीज कॉंसिटूशन के अंदर है, वो आता है, और वो हम बात करेंगे, ओविसली डिरेक्ट टो हो गई ही, ओविसली 248 तो हो गई ही, जो हमारा मुद्दा है, मेरा पॉइंट है, वो भी हम रखेंगे, दूसरा पार्टी वो उनका पॉइंट रखे का, लेकिन जब हम 10 points रखेंगे वो 10 points रखेंगे और जब बात होगा तभी इसका solution निकलेगा लेकिन solution कोई मुझे जेल में नहीं नहीं हो सकता है अगर मैं कल बोलता हूँ greater the problem क्योंकि Constitution of India हमें allow करता है हम जाके बात करेंगे वो कहेंगे कि चलो यह अभी नहीं है वो नहीं है मैं बोलूगा यह होना चाहिए वो होना चाहिए जब बात होगा आमने सामने बात होगा बराबर का बात होगा तभी इसका solution निकलेगा लेकिन जो जो points में हम agree करते हैं उसको तो हम आज solve कर सकते हैं दारिक फंड तो अगर बीजेपी कह रहा है हां मैं कह रहा हूं हां IPFT कह रहा है हां Government of India कह रहा हां CPM कह रहा हां Congress कह रहा हां तो शुरू कर दीजीUM जमीन का अधिकार अगर मैं कह रहा हूं हां आप कहेंगे हां तो solve कर दीजीए अगर विलिज पुलिस आना है तो मैं कह रहा हूं कि लाइए आप कहता है ठीक है तो हो जाएगा हमारा जो अधिकार है जहां में हम लोग एक दूसरे से अग्री करते हैं उसको तो अग्री कीजिए तो यह बात मैंने कहा है राइट्इग में होना चाहिए और जब तक बेने पहले भी कहा है कि जब तक अभी और एक क्वेशन आया है धन्तुरुपरा और थमस से द्रीस अ क्या रिखेट में जवेवेड बीजबी बीजबी स्पोस्परसन सम्मित पातर रिगार्दिंग इसका इस्कुन इस्कॉशन सलुशन. इवन अमिच्शा इदिनों घ्यू की ने सेप्में अन इस्वेड एक्ट्रुस्ट बीजबी I only trust my Deeprasa people. I only trust my Deeprasa people. But the Home Minister has told me clearly that there will be an intercalator, there will be official talk and we will be invited for official dialogue with the Government of India. He said that yesterday, Samvit Patra ने अपने पार्टी के और से जो बोला है, मैंने भी ट्वीट किया कि बात होगा, BGP ने तो उसको नहीं बोला है कि बात नहीं होगा, has BGP said that ये बात होगा जो मैंने ट्वीट किया है, जो मैंने Facebook में स्टेटमेंट दिया है, कि Home Minister ने कहा है कि बात होगा और एक interloc किटर को अपोइंट किया जाएगा, मैंने ये स्टेटमेंट कल दिया है, त्रुपडा के government ने इसको deny किया है, अगर ये बात नहीं सच होता, तो deny करो, deny नहीं किया न, तो कि ये मुझे बोला गिया है, अब देखना है कि आने वाले दिन में इसका notification आता है, और हम बात कैसे अगर नहीं आएगा, तो अलग बात है, लेकिन मुझे लगता है कि जब home minister of India ने हमें ये बात कहा है, तो हमें उनको समय देना चाहिए, कि वो एक official interlocutor appoint करे, और मैंने statement जो बाहर में दिया है, पब्लिक में है, मीडिया के सामने है, बीजिपी ने तो और state government ने तो इसको deny न Speculation, कथार जमातिया से, there is speculation that Tipra Motha will become part of government as three ministers post is still vacant, मैं जानता हूँ कि three ministers post vacant है, लेकिन हम लोग election जीत के नहीं आए क्योंकि तीन आदमी को minister बनाना था, हम लोग election जीत के आए, आपका प्यार से और आपको बोला गया है कि आपको आपका संव्यधानिक अधिकार दिया जाएगा, तो जब तक हमारा ये constitutional solution का agreement नहीं होता है, तब तक हम minister नहीं बला, government में post, ministerial post नहीं लेगे, जो गलती IPFT ने 2018 में किया, कि committee बनने के बाद immediately मंत्री बन गए, उसके बाद चुप रहे, क्योंकि मंत्री बन गए तो pressure नहीं कर सके government को, हमारा bookungbara का अधिकार के बारे बात करने के लिए, वो गलती IPFT का गलती थिप्रा मौता नहीं करेगा, जब तक हमारा solution का agreement नहीं होता है, जब तक constitutional solution नहीं मिलता है, जब तक हमारा demand का achievement नहीं होता है जब तक हमारा त्परासा को कुछ नहीं मिलता है तब तक हम लोग government में नहीं बैठेगे I hope मैं clear हूँ क्योंकि 2-3 लोग लिखते रहते हैं लेकिन लिखने से कुछ नहीं होता है मैं ना MLA हूँ तो मैं मंत्री भी नहीं बन सकता तो मुझे क्या चाहिए मुझे आपको कुछ देना है और आपको अगर कुछ देना है तो इसके लिए एक होकर हमें एक संग रहना है आपको संग गदारी नहीं करना है जो गलती IPFT ने किया वो गलती बुबागरान नहीं करेगा तूसरा क्वेस्टिन है अगें बाइक थार इस नोट नोट देन वे नाई विलिंग तो सिट इन दो पोजिशन जब तक सेलुशन नहीं होगा मोपोजिशन में बैटेंगे क्या प्रब्लम इतना साल ऑपोजिशन में बैठें सीपेम के अगेंस ऑपोजिशन में बैठें बीजीपी के संग ऑपोजिशन में बैठें बैठ जाएंगे हमारा जो तेरा MLA से वो तो कोई सरकार में आज तक एक भी MLA मंत्री बना नहीं सिर्फ अनिमेश और प्रिश्यकितु पहले MLA थे वो टैम भी ऑपोजिशन में थे और अनिमेश जब प्रिश्यकितु था वो तो मंत्री नहीं बना तो हमको कोई लालच नहीं और जो हमारे 11 MLA और हैं सब नए नए हैं फ्रेश है MLA बना वो भी आपका आशिर्वाद है वो उससे हम खुश हैं कि अगर कुछ और मिलता है तो हमसे पहले हमारा तीप्राशा को चौदा लाग तीप्राशा को कुछ दे दो उसके बाद हमें कुछ दे दो लेकिन जब तक आपको कुछ नहीं मिलेगा हम लोग अपने लिए कुछ नहीं देंगा कि अमित तुपुरा से एक क्वेस्चिन है और देर सम्सक्राशन इन सोशल मीडिया कुछ सब्सक्राशन इस सोशल मीडिया में कि कुछ दिमांड लिस्ट दिया गया था यह सही है कि गलत है हमने जो भी दिमांस हम देंगे हम ओफिशल इंटर लॉकिट अगर देंगे से या सोशल मीडिया से लीक करके यह सब जो वाट्साइब ग्रूप में चल रहा है वह फेक है जो भी होगा वह हाई लेवल में होगा हम लोग अपना जो डिमांड है वह हाई लेवल को देंगे और जब अप्रूव होगा तब उसके बाद हम आपको बताएंगे क्या बात हो है यह मेरा प्राइबट क्वेश्चन यह पताएंगे आपका है अरो में बाद में आंसर करता है अपने हल्थ के बारे शरिथा चौधरी और नुपुर पाल ने एक सवाल पूचा है दस हजार तीन सो तेज़ टीचर के दिया बुबागरा विल्यू है टेन थाउज़न थी ट्वेटीटीटीटीटीचर इस इस आपके पास एक छोटी सी बेटी है मैं आपको गैरेंटी करके बूलना चाहता हूं कि जब हम बात करेंगे तो आपका इशू भी 100% उठाएंगे और वान टाइम सेलूशन का आपका भी वान टाइम सेटलमेंट का आपका भी मैं बात करूंगा आपने दस हजार तीन सु तेज़ टीचर ने बहुत कश्ट उठा आप चिंता मत कीजिए एलेक्शन खतम हो गया इसके यह मतलब नहीं है कि 10,330 टीचर को मैं भूलूंगा मैं आपका फाइट आपका जो आपके सांग जो गलती काम हुआ है आपके सांग गलत काम उसके लिए मैं इशू उठाते रहूंगा और जो डायलॉग होगा उसमें भी मैं यह बात उठाऊँगा राइंटिंग मैं आपको यह आज इस लाइब वीडियो से गैरंटी देना च के मैं आपको छोड़ूंगा नहीं मैं आपके साथ काड़ा हुं और मैं आपके लिए सब्सक्राइब करूए अब दिल चोटा मत कीजें मैं आपके साथ हूं मैं आपके साथ और और एक क्वेश्चिन आया है प्रसुन देव बर्मा से प्रसुन देव बर्मा उसका सवाल है कि क्या तेरा एमिलेज एक संग रहेंगे यह तेरा एमिलेज कहीं नहीं जाएंगे यह तेरा एमिलेज का खून भी आप ही का खून है और मैं हंड्रिट पसंद जानता हूं कि कोई हमारे तेरा एमिलेज को इधर से उधर नहीं कर सके लेकिन अगर कर आपका डिल तूट गया हैं है अगर आप अपने आपको डावट करने लगें तक यह तेरा में अब दिल में थोड़ा ऑगर जब आप अपने आपको डावट करते हो त chilum ा आप अपने लाइन में खड़े रहते होना तब भुबागरों को भी लगता कि कुछ प्रॉब्लम नहीं मेरे सांग आप सब हमको जो पावर है न वो आप से आता है अगर आप एक रहेंगे अगर आप थांसा रखेंगे तो मेरा 13 MLA को भी शक्ती मिलेगा एक नहीं लेकर अगर आप अपने उपर कि हम मेंसे कोई भी तेरा MLA गर्मेंट में नहीं बैठेगा जब तक हमको Constitution solution नहीं मिलेगा यह मेरा गैरेंटी में और एक सवाल आया है और एक सवाल आया है अनंतरक्षित अनंतरक्षित उसने हमको पूछा है कि यह सेलेकशिद में आपको क्या लगता है भंगाली नंसको वोड़ किया ट्राइबल ने किसको वोड़ कियai है देखिखी है मेरे पास ऐता है ऐब बास दिटा है पूरा दिटा है मेरे पास मेरे पास और डिक्रायलि लिखा गया है कि 62% और मॉस्सिक्स्टी टू पर सिक्स्टी से उपर जो हिंदू बंगाली बूत एरियास है जहां में हिंदू बंगाली जादा थे वहां में बीजेपी ने सीपीम और कॉंग्रेस ते जादा वोट लिया इसका यह मतलब है कि मुस्ट बिंगॉली जो नॉन माइनॉरिटी है जो हिंदू है जादा करके उन्होंने बीजेपी को वोट किया है दूसरा डेटा में आया है कि अबाउट 75 to 77% कि ओवर ओर जो तीप्रासा है उन्होंने तीप्रा माथा को वोट किया है और तीसरा डेटा है कि अनंत बाबु यह तीसरा डेटा है कि यह जो मुसल्मान ने दिया है जहां में किने आयरें च्क फाइट किया है यह वहां में ओवर 90 पसेंड ने ये सी प्याइन और काउंग्रस को वोट किया मुथा को बोट नहीं किया और वी जेपी कि तो से उसक्लियर बात है कि ट्राइबल ने मुथा को ज्यादा गोट किया । यह डेटा बता रहा है डिंगॉली हिंदू ने ज्यादा बीजीपी को ओवर सिक्स्टी परसेंट वोट किया है और मुसल्मान ने ज्यादा करके वोट किया है और सीपीएम पॉस्ट जो लोग आज मेरे उपर उंगली उठा रहे हैं मुझे मालूम नहीं आप किसको वोट करते हैं रक्षित बाबू लेकिन मुझे लगता है कि कहीं न कहीं एक आरोप है मेरे उपर कि महाराजा ने ट्राइबल को बोला कि पॉंग्रेस और सीपेम को वोट नहीं देने के लिए डेटा ख्लेली बता रहा है कि आपके खुद के ही कम्यूनिटी ने आप अपने ही कम्यूनिटी का वोट अपने पार्टी में नहीं ला सकें कि आप खुदी अपनी कम्यूनिटी के वोट आपने भूत से पुरा बूत का डेटा है का वोट ने ज्यादा करके बीजेबी को वोट किया तो आप मेरे उपर उंगली क्यों दालते हैं आज अगर आप देखेंगे यही अगर आपका जस्टिफिकेशन है तो अगर आपको लगता है तो आपने भागमा में केंडिट क्यों दिया आप दो तीप्रमुथा का हरा आया कि मीजीपी जीता आपने चरिलाम जहां में भॉग शोटे मार्तिन से जीते आपने करे बूत क्यों दिये आफ दिप्रमॉथा जीता लेकिन अगर आ वोट केंडिट नहीं दित तो और जाधा इसा यह सही बात नहीं JOHNT आधिर बजार में आपने केंडिट क्यों दिया आपको तो चांस नहीं था आपने च्छामनों में क्यों दिया आपका तो चांस नहीं था आपने केंडिट दिया इसके लिए वोट बटा हम लोगारे क्रिष्णपूर में क्यों दिया करम चरा में कोई चांस नहीं था आपने क्यों दिया आपने भी और ऐसा नहीं है कि हम लोग बहुत जगे से से के नहीं है और हम लोग हारे क्योंकि आपका वोट विनिंग मार्जन से जाता था तो यह लॉजिक सिर्फ हमारे उपर अप्लाई होगा नहीं होगा एक और इंट्रेस्टिंग बात है जितेंदर चौधवी बहुत कम वोट से जीते हैं क्यों जीते हैं तिप्रा मौथा ने आगर कैंडिड दिया होता तो जीता आज जितेंदर चौधवी जीता है क्योंकि तिप्रा मौथा चां ने उनको वोट यह जैनरेल एरिया में जीटेंदर चौधवी हार रहे थी अठारा ऐसा सीट है जहां में मैंने एक एंडिट नहीं दिया को हमें मैक्सिमम कौन जीता है तो गलती सब तरफ से हुई है, एक आदमी को गलती उंगली पॉइंट करके करने से ठीक नहीं है, गलती सब से होता है, लेकिन किसी को दलाल बोलना, किसी को बोलना, इसने ये रुपया खाया, वो गलत बात है, आप opposition unity के बारे बात करते हो, जिस दिन हारे, अपना हार को नहीं स्विकार करके आप दूसरी को पर उंगली लगाते हैं, ये गलत बात, ये मानना पड़ेगा, पच्छे साल, पच्छे साल, ट्राइबल का वोट लेकर, CPM ने राज किया तरुपरा, पच्छे साल ट्राइबल का वोट लेकर, CPM ने तरुपरा में राज किया, जिस दिन, CPM ट्राइबल का चेहरा जितिन्द चोधरी को बनाया है उस दिन सीपेम का वोट बीजीपी में चला गया है उसमें भी आप खुरा सा गंबीर से बात सोचें मैं कोई आरोप नहीं लगा रहा हूं लेकिन सच्चाई है मानना पड़ेगा कि पस्चिम बंगाल में मैक्सिमम हिंदू बंगाली बीजेपी को वोट कर रहा है मुसल्मान का कंसलिडेशन से ममता बैरजी जीत रही है डेटा बता रहा है त्रुपुरा में भी मैक्सिमम जेनरल एरिया के लोग बीजेपी को वोट कर रहे हैं बीजेपी को और ये सच्चाई आपको स्विकार करना पड़ेगा आपका पडोसी वोट कर रहा है आपका भांजा वोट कर रहा है आपका रिष्टेदार वोट कर रहा है आप नहीं कर रहे हो तो इसके उपर मेरे उपर आरोप देना गल आप लोग अपना अधिकार के लिए बात करेंगे, 25 साल तक आप लोग हमारा वोट लेकर पावर में रहे, आज आपने जब खुद एक जनजाती को CM का फेस बनाया, तो वोट नहीं मिला, क्योंकि आप ही के लोग ने BGP को जादा वोट किया, एक जनजाती फेस को वोट नहीं किया, यह आपके अंदर भी discussion होना चाहिए, अब कोई दूसरा सवाल आता है, I hope, how is the attraction going, how many people, good, मैं अंत में 2-3 को खतम करता हूँ, एक अच्छा points मैंने मेरे सामने आया था, सबसे पहले points आया था कि आपका आने वाला रस्ता क्या होगा, मैं आज facebook live कर रहा हूँ, कल मैं जाओंगा, मैं मुक्की मंत्री को विश्च करूंगा, अगर constitutional solution के लिए interlocator का written notification आता है, उस दिन से हम constructively बात करेंगे, लेकिन जब तक नहीं आता है, opposition में जगा बहुत अच्छा है, हम वहां में बैठेंगे, और वहां से हम अपना, अपना responsibility में भाइगे, और ADC में इतना कम पैसा मिला है, ADC में fund release नहीं हुआ है, मैं अनुरोथ करता हूं कि हमने जनादेश माना, people of Thirupra have voted for Honorable Chief Minister Manik Shah, I wish him the best, he will now be the head in the government, but Thipra Sa people have also voted for us, और अगर आपको 30% Thipra Saab को छोड़के Thipra को चलाना है, तो ये सब का साथ सब का दिकास नहीं है, आपको हमारा बात सुनना पढ़ेगा, आज Thipra मौथा को इतना vote क्यों मिला है, क्योंकि ये जो हमारा problem है, genuine problem, मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, मेरा तबेट ठीक नहीं है, आपने देखा होगा, मेरा पिछले दो मेहना में, में अल्मोस 12 से 13 किलो वजन घटा है, तबेट ठीक नहीं, मुझे ट्रीट्मेंट के लिए जाना है, लेकिन मैं अपने लोगों को आधे रास्ते में छोड़कर दोपा देकर गद्दारी नहीं कसकिता, और यहां में फेस्बुक में एक दो लोग हैं, तीन लोग हैं, चार लोग हैं, मैंने देखा सुमान कोई है, आपका, वेर इस और ग्रेटर्टी प्रलाइंट, सुमान, मजाक मत ओड़ा, किसी का मजाक मत ओड़ा, मैं आपको आँख में आँख देकर बोल गए, हम लोग हानी बुसाएं, मजाक मत ओड़ा, प्यार से बात करोगे, तो प्यार से इज़त मिलेगे, मजाक ओड़ाओगे, तो आने वाले दिन में आप ही को कश्ट होगे, सम्मान दो, सम्मान दो, मेरा पार्टी का डिमांड जो है, वो मेरा पार्टी का डिमांड है, आपका जो व्यू है, वो आपका व्यू है, डिसाइड, तब ही होगा, जब हम लोग बात करेंगे, लेकिन किसी का मजाक मत ओड़ा, हमारे अंदर भी दिल है, हमारे लोगों के अंदर भी दिल है, हमारा भी सेंटिमेंट है, यह मैं आपको प्यार से बोल रहा हूँ, इसको चेतावनी मत समझने, लेकिन किसी भी गरीब इनसान का गाउं में उसका मज़ाप मत बोले, एनिवे, इनको छोड़िये, एक दो केशना, आरती र्यांग और सचलांग दे बर्मा, we know your health is not good, how are you now, when are you going to go for, I will go for my treatment, after a few days, but let me now, first sit with all my leaders, my party men, I love you, you know, you will have voted for me so much, and, बुभाग्रा विल, before something happens to बुभाग्रा, मुझे कुछ होने से पहले, आपको कुछ न कुछ तो दूना, चिंता मत करो, जैसे मैंने कहा, आप से मुझे शक्ती मिलता है, आपका एकता देकर मुझे पावर मिलता है, आपका एकता देकर हमारे MLA को पावर मिलता है, अगर आप कमज़र हो जाएंगे ना, तो हम कमज़र होगे, आपको मुझे से पावर नहीं मिलता है, मुझे आप से शक्ती मिलता है, तो आप लोग एक रहिए, I love you, God bless you, stay united, we will, we will come, God willing, ऊपर भगवान देख रहा है, हमें constitutional solution के लिए बात आगे चलेगा, मिलेगा, और जब तक नहीं मिलेगा, हम लोग जहां में हैं, जहां में थे, वहीं में रहेंगे, यह मेरा message है, बहुत लोग fake news circulate करते हैं, WhatsApp में करते हैं, आपका दायत्य है, कि जो मैंने आपको आज directly Facebook live से बोला है, वो आप हर गाउं में जाके बोलिए, हर कामी में जाके बोलिए, और मेरा message सब के पास पहुंच आएगे, बेलाए बेलाए नो हम भाई, धन्यवाद, थैंक यू, हम लोग आज 0 से 13 में आये हैं, ए एक दिन और भी आगे जाएगे, don't worry, हम भाई